Hello my beautiful and powerful family और आज की वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, जिसमें किसी ने कमेंट किया है कि क्या हम incurable desease को visualization के थ्रू ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले सुन लीजिए इसका जवाब हाँ है। Myself Dr.Beauty Zahir, मैं अपने चैनल पे बताती हूँ law of attraction, neuroscience, doctor Joe Dispenza के प्रिंसिपल्स एंड एटसेट्रा, जो आपकी लाइफ के हर एरिया को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए काफ़ी है। तो किस तरह से इसे समझते हैं, सबसे पहले कि हमारा एक फिजिकल बॉडी है एंड एक हमारा एक क्वांटम बॉडी है, यानी कि हम सब एनर्जी हैं एंड मैटर हैं, and we are moving towards more matter less energy. जिस तरह हमारी एज बढ़ रही है, हमारा मैटर वाला पार्ट बढ़ रहा है और एनर्जी वाला पार्ट घट रहा है, and at the end of the day it is only matter, zero energy. तो एंड यहाँ पर एक सेंटेंस समझने वाली बात है कि lowering of energy is disease, यानी कि हम सब बने हुए हैं एटम से एंड एटम बने हुए हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से, जो कि वेव भी है और पार्टिकल भी है। जब हम जब हम इस पे फोकस नहीं करते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पे, तो ये वेव की तरह बिहेव करता है। एंड जैसे ही ऑब्जर्वर इफेक्ट आता है, यानी कि जब हम इस पर ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं, ये मैटर की तरह बिहेव करना शुरू कर देता है। इसके हजारों टेस्टिमोनियल्स हैं कि किस तरह मानसिक शक्तियों के थ्रू लोगों ने बड़ी से बड़ी डिजीज को ठीक किया है। डॉक्टर जो डिस्पेंजा के टेस्टिमोनियल्स, उनके हजारों वीडियोस हैं जिसे आप देख सकते हैं कि किस तरह उन्होंने अपनी स्पाइनल कॉर्ड इंजरी को, जो कि बहुत सीवियर इंजरी थी, उसको उन्होंने किस तरह क्वांटम क्रिएशन के थ्रू ठीक किया और इसकी पूरी डिटेल्स उन्होंने अपनी book you are the placebo becoming supernatural में इसका जिक्र किया है, जिस पर मेरी वीडियोज है, आप जाके देख सकते हैं। एंड मॉरिस गुडमैन, जिनकी, जिनके बारे में आप द सीक्रेट मूवी में, द सीक्रेट बुक में है कि किस तरह उन्होंने, जब उनका प्लेन क्रैश हो गया था, उनके फेफड़े एंड उनके सारे ऑर्गन्स बिल्कुल बेकार हो गए थे, लेकिन किस तरह उन्होंने अपने आंतरिक शक्तियों को जगा के, एंड यहाँ पर जब वर्ड आता है आंतरिक शक्ति, तो इसका मतलब समझिए कि आंतरिक शक्तियों का मतलब क्या होता है, यानी कि माइंड में उन्होंने वो पिक्चर बनाई जो एक हेल्दी इंसान की है। उस पिक्चर को बनने में जो समय लगा, उसके बाद वो चीज़ें मैनिफेस्ट हो गई। यहाँ पे चीज़ें हम अपने लाइफ में मैनिफेस्ट नहीं कर पाते हैं का रीज़न है कि हम उसमें डाउट्स लाते हैं, होगा नहीं होगा, कैसे होगा, कब होगा, मुश्किल है, यानी नेगेटिविटी जो है वो हमारे मैनिफेस्टेशन को रोकती है। तो यहाँ पर सीधा, तो अब ये सवाल आता है कि तब तो फिर कोई ज़रूरत ही नहीं, हम दवाएं क्यों खाएं, हम इलाज क्यों कराएं। ऑफ कोर्स आप इलाज कराइए, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट्स के लिए अपनी बीमारी को डॉक्टर के हवाले कर दीजिए, लेकिन उसके बाद काम अपने आप पर शुरू कर दें। वो चीज़ें जो दस दिन में होंगी वो एक दिन में हो जाएंगी।
तो visualization के थ्रू का मतलब होता है कि हमारा माइंड जिस चीज़ की पिक्चर बना लेता है, वो चीज़ें नेचुरल लाइफ में यानी फ़िज़िकल लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाती हैं। प्रॉब्लम ये आती है कि आप अपने जब अब डिज़ीज़ के बारे में हम सोचते हैं या डिस्कस करते हैं तो हमारे शरीर के वो हेल्दी एस्पेक्ट की हम पिक्चर नहीं बना पाते। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको पता चल जाए कि कहीं पे घाव हुआ है, आपके माइंड में पिक्चर आएगी कि यहाँ पर एक घाव है। अब जब इसे ठीक करने का सीधा तरीका है कि इसकी हेल्दी पिक्चर अपने माइंड में बना लें। जैसे जैसे ये पिक्चर मजबूत होते जाएगी और जिस दिन इसकी क्लियर पिक्चर आपके माइंड में बन गई, वो चीज़ें उसी दिन मैनिफेस्ट हो जाएँगी। इसमें बस समय लगता है क्लियर पिक्चर बनने में। सो, सारी चीज़ें, सारे डिजीज जो कि आप incurable कहें, क्योरेबल कहें, वो सारी चीज़ें अपनी मानसिक शक्तियों के थ्रू भी आप कर सकते हैं। जब प्रॉब्लम्स तब आती है क्योंकि कोई डिजीज, चाहे वो लाइफस्टाइल डिजीजेज हो, इसे जब चूँकि बनने में, मैनिफेस्ट होने में सालों लगते हैं, किसी को हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ है तो उसे मैनिफेस्ट होने में इसकी शुरुआत 10 साल 15 साल पहले हो जाती है और वो मैनिफेस्ट होती है चाहे वो आप 40 साल 45 साल जो कुछ भी एज जोड़ लें, 50 साल, लेकिन इसकी शुरुआत 20 साल, 10 साल, 20 साल पहले होती है। और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि आज visualization करें और ये कल ठीक हो जाए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। वो जिस जीन को आपने टर्न ऑन करने में 20 साल लगाए, उसे टर्न ऑफ करने में कुछ समय ज़रूर दें, लेकिन ये बिल्कुल ही पॉसिबल है। इसके हज़ारों टेस्टिमोनियल्स हैं, हज़ारों लोगों ने ऐसा किया, मैंने भी इसे अप्लाई किया और इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स देखे हैं, तभी मैं ये वीडियो बना रही हूँ, तभी आपको ज्ञान दे रही हूँ। ऐसा ये खोखला ज्ञान सिर्फ पढ़कर मैं नहीं बता रही, इसे मैंने अपने ऊपर भी अप्लाई किया, इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स 100% जब मैंने देखे हैं तभी मैं ये बता रही हूँ। इसमें आपको करना क्या है, चाहे आप किसी भी डिजीज से जूझ रहे हैं, जिस चाहे वो क्योरेबल हो या incurable हो, जैसा कि डॉक्टर ने आपको जो कुछ भी कहा है, अपने उसके लिए जो कुछ भी रिक्वायर्ड मेडिकेशन है मॉडर्न साइंस में आप जाके ऑफ कोर्स कराएँ, लेकिन उन चीज़ों के जो क्योर का पार्ट है वो डॉक्टर के हवाले कर दें और उसके बाद खुद पर काम करना शुरू कर दें, यानी visualization करना शुरू कर दें कि अपना हेल्दी, अपना हंसता हुआ, अपना खेलता हुआ, अपना कूदता हुआ, जैसे आप नॉर्मल हेल्दी फुल्ली एनर्जेटिक जैसे आप पहले थे, उसकी visualization पे काम करना शुरू कर दें, बाकी काम डॉक्टर पे छोड़ दें और आप चमत्कार होते हुए देखेंगे। ऐसे मैंने कई, कई एग्जाम्पल्स अपने, अपने नियर एंड डियर वंस को मैंने देखा है और माइंड पावर के थ्रू कितने लोगों को मैंने हील कराया है।
इसीलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। So nothing is in incurable. आप किसी भी स्टेज पर किसी भी डिजीज़ को, चाहे वो मेंटल हो या फिजिकल हो, बिल्कुल ठीक कर सकते हैं अपनी मानसिक शक्तियों को इस्तेमाल करके। हाँ, सारे प्रोटोकॉल्स जो होते हैं बीमारियों को ठीक करने के लिए फिजिकल लेवल पे, मेंटल लेवल पे, जिस जो काम आपको करने हैं, जो मेडिकेशन करना है वो ऑफकोर्स करते रहें, लेकिन साथ में अपने मानसिक शक्तियों को जितना आप प्रबल करेंगे आपको रिजल्ट्स उतने ही जल्दी मिलेंगे। सो, उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.